दोस्तों, शेयर को खरीदने और बेचने के लिए मार्केट में बहुत सारा ऐप आ रखा है। अब इनमें से सबसे बेस्ट ऐप कौन सा है, आज के इस वीडियो में आप सभी को पता चलने वाला है। आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को तीन ऐप के बारे में बताऊंगा। और दोस्तों, ये तीनों ही ऐप को मैंने खुद यूज़ किया है। ये तीनों ही ऐप यूज़ फ्रेंडली है, समझ में आता है, कोई कोई अनपढ़ भी अगर चलाना चाहे तो आराम से इस ऐप को चला सकता है। तो एक एक करके हम तीनों ही ऐप का रिव्यू मैं आप सभी को देता हूँ। लेफ्ट साइड में आप सभी को मोबाइल का स्क्रीन दिख रहा होगा। तो सबसे पहले मैं आप सभी को दिखाना चाहूँगा Groww ऐप। अब ये Groww ऐप मैं स्टार्टिंग में क्यों दिखा रहा हूँ, सबसे पहले वो आप समझो। जब आप शुरू करते हैं, स्टार्टिंग में जब आप आते हो स्टॉक मार्केट में, तो Groww पर ही आपको अकाउंट बनाना चाहिए। जब आप इसे ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह से आपको दिखेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे में निफ्टी फिफ्टी दिखेगा और उसके बगल में सेंसेक्स दिखेगा। निफ्टी फिफ्टी में जितना भी कंपनी है वो आपको यहाँ पर दिखने वाला है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो नीचे अगर स्क्रॉल करते हैं तो निफ्टी फिफ्टी में जितना भी कंपनी आता है सारा कंपनी आपको नीचे दिख जाएगा। उसके बगल में सेंसेक्स है, तो इन दोनों को छोड़ देते हैं, उसके नीचे जस्ट आते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है स्टॉक इन न्यूज़। तो जो भी स्टॉक न्यूज़ में रहता है वो स्टॉक यहाँ पर आप सभी को दिखेगा, ठीक है। जैसे आप देख सकते हो आज के दिन में एक स्टॉक है जो छः परसेंट लगभग यहाँ पर प्रॉफिट में है और एक स्टॉक यहाँ पर देख सकते हैं zero point zero eight percent यहाँ पर प्रॉफिट में है। मैं देखता हूँ कि ज़्यादातर तीन से चार स्टॉक यहाँ पर प्रॉफिट में ही रहता है। उसके जस्ट अगर नीचे आते हो तो यहाँ पर आप सभी को दिखेगा टॉप गेनर्स कंपनी, यानी आज के दिन में जो भी टॉप गेनर कंपनी है वो यहाँ पर आपको दिखेगा। जैसे रिलायंस इंडस्ट्री है, आज के दिन में छः परसेंट ये प्रॉफिट में रहा, तो ये सबसे पहले है। उसके बाद आप देख सकते हैं एच डी एफ सी है, इसका स्टॉक लगभग साढ़े चार परसेंट प्रॉफिट में रहा। फिर आपका यहाँ पर आप देख सकते हैं आई सी आई सी आई बैंक का है, साढ़े तीन परसेंट के आसपास में ये प्रॉफिट रहा। तो जो भी कंपनी टॉप से गेनर में है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। निफ्टी हंड्रेड यानी सौ कंपनी यहाँ पर सेलेक्टेड किया गया है। उसके नीचे यहाँ पर देख सकते हैं, थोड़ा सा स्क्रॉल अगर आप करोगे तो टॉप लूजर का यहाँ पर आप सभी को दिख जाएगा। उसके नीचे यहाँ पर आईपीओ भी दिया हुआ है, जो भी आईपीओ लॉन्च होने वाला रहता है वो आईपीओ यहाँ पर आप सभी को दिख जाएगा। ओपन और क्लोज दोनों यहाँ पर आपको दिखाई देगा। उसके नीचे आप देख सकते हैं ऑल स्टॉक्स, यानी कि मार्केट में जितना भी स्टॉक्स अवेलेबल है वो सारा का सारा स्टॉक आप सभी को यहाँ पर दिखेगा। जब आप व्यू मोर पर करेंगे तो देख सकते हो सारा स्टॉक यहाँ पर आप सभी को दिखने वाला है। तो ये तो होम का यहाँ पर मेन्यू था। उसके जस्ट बगल में यहाँ पर आप देख सकते हैं mutual fund का भी दिया हुआ है। उसके बगल में आप देख सकते हैं गोल्ड का भी यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है। तो तीनों आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों एक ऑप्शन यहाँ पर डैशबोर्ड का है। डैशबोर्ड में जब आप आते हैं तो जो भी स्टॉक आप खरीदेंगे वो आपको यहाँ पर दिखाएगा। mutual fund में भी अगर आप पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो mutual fund का भी यहाँ पर आपको दिखाएगा कि किसमें आपने इन्वेस्ट किया है। इसके बगल में यहाँ पर गोल्ड का भी है, तो गोल्ड भी अगर आप खरीदते हैं डिजिटल से तो वो भी आपको यहाँ पर दिखाई देगा। यू में अगर आप जाते हो तो यहाँ पर कुछ ज़रूरी इन्फॉर्मेशन आपको दिखाई देगा, जैसे ऑल ऑर्डर्स, उसके नीचे है ऑल शिप्स, उसके नीचे है रिपोर्ट्स, उसके नीचे यहाँ पर देख सकते हैं अकाउंट्स डिटेल्स है, उसके नीचे बैंक्स एंड ऑटो पे है, उसके नीचे नोटिफिकेशंस है, उसके नीचे प्राइसिंग है, अबाउट अस है, उसके नीचे इनवाइट एंड अर्न है। अब इस ऐप को आप शेयर करके यहाँ से कमा भी सकते हैं और कितना यहाँ पर मिलेगा आपको वो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। दोस्तों ओपन नहीं हो रहा है, मैं आप सभी को बता देता हूँ कि अगर Groww ऐप को एक दूसरे से शेयर करते हैं तो आपको एक लिंक पर सौ रुपया दिया जाएगा। तो दोस्तों ये रहा Groww ऐप का यूज़र इंटरफेस, ठीक है। तो देख सकते हो कितना सिंपल है। अब मैं चलता हूँ दूसरा जो कि Zerodha काइट का है। तो दोस्तों जब आप Zerodha काइट को ओपन करोगे तो यहाँ पर आपको वॉच लिस्ट यहाँ पर दिखाई देगा। अब ये वॉच लिस्ट ये है कि जो भी स्टॉक आप देखना चाहते हैं वो स्टॉक यहाँ पर लिस्ट करके आप देख सकते हो कि वो स्टॉक प्रॉफिट में है, लॉस में है। जैसे मैंने यहाँ पर कुछ स्टॉक को यहाँ पर लिस्ट करके रखा है, जैसे निफ्टी बैंक, निफ्टी फिफ्टी, टीसीएस है, एक्सिस बैंक है, आईसीआईसीआई बैंक है। उसके नीचे अगर हम चलते हैं तो एक और है आईसीआईसीआई बैंक का। तो ये सब मैंने लिस्ट करके रखा है, जब भी मुझे देखना होता है तो मैं इसको देख लेता हूँ। यहाँ पर वॉच लिस्ट में एक, दो और तीन लिस्ट आपको मिल जाएगा। तीन, चार, पाँच, पाँच लिस्ट यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद आप देख सकते हैं एक ऑप्शन है ऑर्डर्स का। ऑर्डर्स में आपको दिखाई देगा कि जो भी स्टॉक या mutual fund में आप पैसा इन्वेस्ट करते हैं वो यहाँ पर आप सभी को दिखाई देने वाला है। इसके जस्ट बगल में यहाँ पर पोर्टफोलियो है। पोर्टफोलियो में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं होल्डिंग्स है और यहाँ पर पोजीशन है। अब पोजीशन में आपका पोजीशन क्या चल रहा है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। और इसके बगल में जो होल्डिंग्स है, अगर आप स्टॉक को होल्ड करके रखते हैं तो वो होल्डिंग्स यहाँ पर आपको दिखाई देने वाला है, ठीक है। जस्ट इसके बगल में है ऐप्स, तो ऐप्स में कुछ भी नहीं है। चलते हैं मेन्यू में, तो मेन्यू में यहाँ पर आप सभी को दिखाई देने वाला है, आप सभी को दिखाई देने वाला है फंड। आप इस ऐप पर जितना भी फंड ऐड करना चाहते हैं वो फंड यहाँ पर आपको दिखाई देने वाला है। इसके जस्ट नीचे आप देख सकते हैं प्रोफाइल का ऑप्शन है। जब आप प्रोफाइल बनाएंगे तो प्रोफाइल यहाँ पर आप सभी को दिखाई देगा। आपका नाम क्या है, डेट ऑफ बर्थ क्या है, ये प्रोफाइल में आप सभी को दिखाई देने वाला है। सेटिंग्स में कुछ नहीं है, थोड़ा बहुत सेटिंग यहाँ पर आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा, जैसे थीम्स है, ऑर्डर नोटिफिकेशंस है, उसके बाद देख सकते हैं फुल स्क्रीन है और ट्रेडिंग व्यू है। तो इस तरह का आपको यहाँ पर आप सभी को दिखाई देने वाला है।
इसके नीचे दोस्तों एक ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है इनवाइट फ्रेंड्स का। अब इनवाइट फ्रेंड्स में अगर हम जाते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो तीन सौ रुपये आपको रिवॉर्ड के तौर पे दिया जाएगा अगर आप इस ऐप को अपने दोस्तों के साथ शेयर करते हैं तो। तो ये था दोस्तों Zerodha का यूज़र इंटरफेस, ठीक है। अब हम चलते हैं Upstox पर और देखते हैं कि Upstox किस तरह से काम करता है और कैसा इसका यूज़र इंटरफेस है। तो आप देख सकते हो Upstox और Zerodha लगभग लगभग सेम है, कह सकते हो कि 80% सेम ही है। देख सकते हैं Zerodha की तरह ही यहाँ पर वॉच लिस्ट आपको देखने के लिए मिल जाएगा। जो भी स्टॉक आप देखना चाहते हैं यहाँ से आप ऐड कर सकते हो और उस स्टॉक को यहाँ से आप देख सकते हो। इसके जस्ट बगल में आप देख सकते हैं ऑर्डर्स है। अब ऑर्डर्स में अगर हम चलते हैं तो उसी तरह से जो भी स्टॉक आप खरीदेंगे बेचेंगे वो आपको ऑर्डर्स में दिखाई देने वाला है। पोर्टफोलियो में यहाँ पर आप देख सकते हैं पोजीशन आपको दिख जाएगा और होल्डिंग्स आपको दिख जाएगा, जैसे मैंने आपको Zerodha में बताया है, ठीक है। इसके जस्ट बगल में आप देख सकते हैं फंड का एक ऑप्शन मिल जाएगा। फंड में आप देख सकते हैं एक तो विड्रॉ का है और दूसरा ऐड फंड्स का है। अगर आप विड्रॉ करना चाहते हैं तो यहाँ से विड्रॉ कर सकते हैं। अगर आप फंड को ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ से फंड को ऐड भी कर सकते हैं। अब दोस्तों हम चलते हैं इन्वेस्ट में। इन्वेस्ट में आप देख सकते हैं डिजिटल गोल्ड, यानी आप डिजिटल गोल्ड भी खरीद सकते हैं। इसके नीचे आप देख सकते हैं आईपीओ देखने के लिए मिल जाएगा। अगर कोई आईपीओ किसी कंपनी का लॉन्च होता है तो दोस्तों आप आईपीओ भी यहाँ से खरीद सकते हैं। इसके नीचे आप देख सकते हो mutual fund का भी ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है, तो आप mutual fund में भी यहाँ से पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने तीनों ऐप का रिव्यू आप सभी को दे दिया है। अब आप खुद डिसाइड कर सकते हो कि कौन सा ऐप सबसे बेस्ट है आपके लिए। अब दोस्तों अगर आप चाहते हैं डीमैट अकाउंट ओपन करवाना तो तीनों ऐप का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहां से आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो आप सभी को, आप सभी लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और आप ये भी बताना कि तीनों में से सबसे बेस्ट ऐप कौन सा आप सभी को लगा है। तो इसी तरह की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अभी तक इस वीडियो को अगर लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दो यार, और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को शेयर भी कर दो। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।